सुप्रबात मेरे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब वेल्जम टू यॉर हिंदी क्लास सु बेबीज आज की विडियो में ने हम आम आपको हिंदी की कुछ बहुत ही मज़ेदार राइम्स सिखाने वाली है क्या आप सब सीखना चाहते हैं? वेरी गूद So let's start Oh wow, what's that? Parrot Yes, it's a parrot और parrot को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? Tota क्या बोलते हैं? Tota तो चलिए अब हम Tota पर एक कविता सीखते हैं Tota हूँ, मैं Tota हूँ हरे रंग का होता हूँ चोच मेरी लाल है सुन्दर सुन्दर चाल है बागों में मैं रहता हूँ मीछे फल मैं खाता हूँ शिकारियाने पर छिप जाता हूँ शिकारियाने पर छिप जाता हूँ Very good, let's do it again Tota हूँ, मैं Tota हूँ हरे रंग का होता हूँ चोच मेरी लाल है सुन्दर सुन्दर चाल है बागों में मैं रहता हूँ मीछे फल मैं खाता हूँ शिकारियाने पर छिप जाता हूँ तो चलिए अब हम हिंदी के एक और कविता सीथे हैं बड़ बेबीज आप सब भी नेहा मैं के साथ साथ गाएं और माउस को हम हिंदी में क्या बोलते हैं चूहा और हम हम के पास कितने चूहे हैं तो अब हम दो चूहे पर एक कविता सीखेंगे दो चूहे थे, मुच्चे मुच्चे थे, नाच रहे थे, कूद रहे थे बिली ने कहा म्याव, म्याव ना ना मसी ना हमें खाजाओगी, गला काज डालोगी हम तो नहीं आएंगे, हम तो भाग जाएंगे वेरी गूद, लेट्स दो चूहे थे, मुच्चे मुच्चे थे, नाच रहे थे, कूद रहे थे बिली ने कहा, म्याव, म्याव ना ना मसी ना हमें खाजाओगी, गला काज जालोगी हम तो नहीं आएंगे, हम तो भाग जाएंगे Great All right babies तो क्या आप सभी तयार हैं Hindi के एक और rhyme सीखने के लिए Very good तो क्या आप मुझे पता सकते हैं ये क्या है Yes, it's an elephant और हम elephant को Hindi में क्या बोलते है Hathi Very good और अब निया माम आपको Hathi पर एक कविता सिखाएंगी Okay एक मुटा हाथी जूमके चला मकड के जाल में जाके वो फसा जाल को देखा देख के जरा दूसरे हाथी को इशारे से बुलाया इधरा इधरा तो मुझे हाथी जूमके चले मकड के जाल में जाके वो फसे जाल को देखा देख की डरे तीसरे हाथी को इशारे से बुलाया इधरा इधरा तीन मोटे हाथी जूमके चले मकड़ी के जाल में जाके वो फसे जाल को देखा देख की डरे और चोथे हाथी को इशारे से बुलाया इधरा इधरा चार मोटे हाथी जूमके चले मकड़ी के जाल में जाके वो फसे जाल को देखा देख की डरे पाच्वे हाथी को इशारे से बुलाया इधरा इधरा पांच मोटे हाथी जूमके चले मकड के जान में जाके वो फसे जाल को देखा देख किदरे और सबने मिलकर जाल को तोड़ दिया तोड़ दिया Very good तो बेबीज आप सबको एक अविताय सीख कर मज़ा आया Great और अब आप सबको ये सभी राइंस लर्न करके अपनी अपनी टीचर्स को इनकी वीडियो बना कर भेजने है Okay So, bye for now Today's thought for the day is Start each day with a positive thought and a grateful heart Which means we should always start our day with a positive thought and a grateful heart As it will encourage you to improve and keep trying for better